झुंझुनूं में भूकंप, NDRF की टीम पहुंची। झुंझुनूं में NDRF की टीम ने दिया बचाव डेमो। स्काउट गाइड मैदान में क्रिएट किए भूकंप आदि के सीन। आपदा, फर्स्ट एड और सीपीआर जैसी जानकारियां दी। पंद्रह दिन के दौरे पर आई हुई है NDRF की टीम। 22 जनवरी तक झुंझुनूं में देगी आपदा से बचाव का प्रशिक्षण। झुंझुनूं के स्काउट मैदान में भूकंप आया और काफी नुकसान हुआ। NDRF की टीम ने मोर्चा संभालते हुए कई जान बचाई। चौंकिए मत, ये असल में नहीं बल्कि NDRF की टीम द्वारा दिए गए डेमो से पहले बनाया गया एक सीन था। दरअसल NDRF की छठी बटालियन की टीम इंस्पेक्टर विजय सिंह के नेतृत्व में कमांडेंट वीवीएन प्रसन्ना तथा राजस्थान प्रभारी योगेश मीना के निर्देशन में झुंझुनूं जिले में पंद्रह दिन के दौरे पर आई हुई है। कम्युनिटी अवेयरनेस के पंद्रह दिन के इस कार्यक्रम के तहत आज टीम स्काउट गाइड मैदान पहुंची, जहां स्काउट और सिविल डिफेंस की सदस्यों को टीम ने आपदा के समय बरती जाने वाली सावधानियां और तुरंत किए जाने वाले कार्यों को बारीकी से बताया। इसके अलावा हादसे के समय फर्स्ट एड के उपयोग के अलावा पानी में डूबने व हार्ट अटैक के समय दिए जाने वाले सीपीआर के बारे में भी जानकारी दी। इंस्पेक्टर विजय सिंह ने बताया कि बिना कोई संसाधन के हम आपदा के समय केवल सूझबूझ से काम लेते हुए लोगों की जान बचा सकते हैं। यही ट्रेनिंग हम हर व्यक्ति तक पहुंचाना चाहते हैं। उन्होंने बताया कि अब तक मंडावा, टाई, मलसीसर, टमकोर, कोलसिया तथा तोगड़ा कला में कार्यक्रम हो चुके हैं। आने वाले दिनों में झुंझुनूं जिला मुख्यालय के अलावा चिड़ावा व पिलानी क्षेत्र में भी जागरूकता कार्यक्रम होंगे। इससे पहले सीओ स्काउट महेश कलावत ने बताया कि स्काउट भी आपात परिस्थितियों में सेवा का भाव लेकर कार्य करते हैं। ऐसे में आज का प्रशिक्षण स्काउट के लिए काफी उपयोगी रहा है।
सर यहाँ जिला मुख्यालय झुंझुनूं में जो डीएम साहब की तरफ से जो पंद्रह दिन का जो कम्युनिटी अवेयरनेस प्रोग्राम था, six battalion Shri commandant VVN Prasanna और अजमेर जो राजस्थान पर प्रभारी NDRF के श्रीमान योगेश कुमार मीणा के निर्देशानुसार हमारी जो NDRF की टीम है जो दिल्ली में विभिन्न स्कूलों में जाके प्रोग्राम के मुताबिक लोगों को डिजास्टर से संबंधित और मेडिकल फर्स्ट एड करने से संबंधित, अगर हार्ट अटैक वगैरह या पानी में कोई डूब जाता है तो सीपीआर से संबंधित और भूकंप आने पे बच्चों को कैसे हम बचाएं और डिजास्टर को कैसे हम मिटिगेट कर सकें, कैसे उसको न्यून कर सकें, उस संबंध में कई टेक्निक मैंने बताई।
सर झुंझुनूं जिले में अब तक कहाँ कहाँ प्रशिक्षण दे दिया और कहाँ और दोगे?
हमने झुंझुनूं में जो मंडावा है, टाई मंडावा है, मलसीसर है, टमकोर है, कोलसिया है, तोगड़ा कला है और अभी अगला कल का हमारा जो चिड़ावा डालमिया विद्या मंदिर है वहाँ पे है, उसके बाद में बिट्स पिलानी में है और कंटिन्यूटी बाईस तारीख तक हमारा यहीं पे है।
आज माननीय जिला कलेक्टर महोदय के आदेश के अनुपालना में NDRF टीम जो पूरे राजस्थान में जगह जगह प्रशिक्षण दे रही है, हमारे जिले में भी इसका प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। चूँकि सबको विदित है स्काउट गाइड भी आपदा प्रबंधन के कार्य में अग्रणी भूमिका निभाता है, तो आज ये टाई अप किया गया था कि स्काउट गाइड और सिविल डिफेंस के संयुक्त तत्वावधान में यहाँ एक प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया जाए और NDRF की टीम के जो मुखिया हैं विजय जी, उनके नेतृत्व में आज यहाँ प्रशिक्षण दिया गया कि हम कैसे आपदा के समय कार्य कर सकें।